को आठ बजे फिर अपने व्यवस्था में टाइट एक क्वार्टर लीजिए, बढ़िया खाइए पीजिए, एंजॉय करिए, परिवार के साथ रहिए, सुरक्षित रहिए और सदैव टाइट रहिए, खाते पीते रहिए। बिना पीने जीवन को जीने का मतलब नहीं है।
दोस्तों, एक बात है, कड़वी है लेकिन सत्य है, ये तो आपको भी स्वीकार करना होगा। शराबियों की आधी जिंदगी शराब पीने में, लड़ाई झगड़े में, संपत्ति बेचने में लग जाती है। वहीं पे बची हुई आधी जिंदगी जो भी उनकी बची है, वो उनको इलाज करवाने में, डॉक्टर्स के चक्कर काटने में, हॉस्पिटल्स के चक्कर काटने में, पेट में परेशानी होने में या उनको बार-बार उल्टी आने में, वजन घटने में और कहीं से भी आराम ना लगने में निकल जाती है। आप देखेंगे बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे ऐसी चीज़ प्रमोट करते हैं जिसको नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से तो। शराब पीना ना पीना एक पर्सनल ओपिनियन होना चाहिए सभी लोगों का, लेकिन कोई भी व्यक्ति आके अगर इंस्टाग्राम पे बोलता है कि आपको अगर ज़िंदगी में खुश रहना है, टेंशन फ्री रहना है, तो आपको इसको डेली करना चाहिए कि मैंने अब तक तीन या चार बियर पी ली हैं और अब मैं इसको भी, शराब को भी पीऊँगा। तो उनका एक खुद का पर्सनल होना चाहिए, किसी के सामने शो नहीं करना चाहिए, ना ही बताना चाहिए और ना ही ऐसी चीज़ों के बेनिफिट्स गिनवाने चाहिए। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई LIVER ख़राब होता है, हमने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जो शराब नहीं पीते हैं और उनका LIVER ख़राब हो जाता है, डैमेज हो जाता है। तो किसी भी बीमारी के आप देखेंगे बहुत सारे कारण होते हैं, उन्हीं में से एक मेन कारण भी होता है। तो LIVER ख़राब होने का, डैमेज होने का मेन कारण आता है कि अल्कोहलिक fattyliver डिजीज़, और वो ऐसे ही व्यक्तियों में रहता है जो लंबे समय से शराब पीते हैं, डॉक्टर्स की बात नहीं सुनते हैं, नहीं मानते हैं और बाद में जाके देखेंगे कि उनको डॉक्टर्स मना कर देते हैं कि भाई आपकी स्थिति अब ठीक होने वाली नहीं है, LIVER की जो सेल्स डैमेज हो चुकी हैं, लास्ट स्टेज है, फाइब्रोसिस की स्टार्टिंग स्टेज है, LIVER सिरोसिस की या फिर सिरोसिस उसको हो गई है, पेट में पानी आ चुका है, तो ये स्थिति खराब कर देती है। हम क्लिनिक में ऐसे ऐसे पेशेंट देखते हैं जो सुबह को उठ के शराब पीते हैं, शाम को शराब पीते हैं, घर में लड़ाई झगड़ा है, छोटे-छोटे बच्चे हैं, बीवी लड़ती है, डॉक्टर समझाते हैं बट पेशेंट को समझ में नहीं आती है, नहीं मानते हैं। रिपोर्ट्स देखते हैं तो काफ़ी ख़राब है, तो वो उस पॉइंट्स पे खड़े होते हैं, उस पॉइंट पे वो खड़े होते हैं कि वहाँ से अगर वो शराब छोड़ देंगे तो वो ठीक हो जाएंगे, उनकी जो स्थिति है वो सुधर जाएगी और ज़्यादा जाके बिगड़ेगी नहीं, बट वो नहीं सुधरते हैं, मोस्टली केसेस में हम देखते हैं। तो लास्ट में पता लगता है कि भाई पेशेंट वहाँ एडमिट थे इतने दिनों से और वो नहीं बच पाए। तो बहुत सारी कंडीशंस सामने आती हैं और इस तरह की जो रील्स होती है उनको देख के लगता है यार इन चीज़ों को लोगों ने कितना मजाक में बनाया हुआ है और ये शराब लोगों की ज़िंदगी के साथ इतना खिलवाड़ करती है, तब भी लोग इसको दबा के शेयर करते हैं। हद से ज़्यादा शेयर उस वीडियो पे हैं और शराबी लोगों को इन चीज़ों में बहुत मज़ा आता है। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो इसको आप शेयर कर सकते हैं, अदरवाइज सभी के अपने अलग-अलग ओपिनियन, सभी की अपनी पर्सनल लाइफ, सभी की अपनी चॉइस होती है। Thank you.